हेलो प्यारे बच्चों, welcome to Doubtnut live. तो कैसे हैं आप सभी? I am sure कि सभी मस्ती में रह रहे हैं भाई, जो छुट्टियां इतनी सारी हो गई हैं आपकी, पर सेफ तो है ना सभी? चलिए अच्छी बात है, सेफ से रह रहे हैं तो। अब हम देखो क्या कर रहे थे, हमारा चैप्टर कर रहे थे हम अलजेब्रा। अलजेब्रा अब तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा नोन भी हो गया और अच्छा भी हो गया। I am sure कि सबको अलजेब्रा इतने अच्छे से आ गया है कि अब तो इससे डरने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, नहीं है ना? तो चलिए आगे हम करेंगे कि कैसे हम इससे और क्वेश्चन या स्टेटमेंट बना सकते हैं और अगली क्लास में हम उनको सॉल्व करना भी देखेंगे। तो पहले आज हम प्रैक्टिस करेंगे खूब सारी किस चीज़ की, इक्वेशन बनाने की, कि हम इन एल्जेब्राइक टर्म को यूज़ करके अच्छे से अपनी इक्वेशन बना पा रहे हैं या नहीं बना पा रहे हैं। तो चलिए देखें, बट उससे पहले क्या होमवर्क, भाई होमवर्क किया या नहीं किया है? होमवर्क से पहले देख लेते हैं एक बार टाइम टेबल, कि टाइम टेबल याद है या नहीं है। देखो टाइम टेबल सबको पता होना चाहिए कि डेली आपकी 6 बजे कौन सी क्लास लग रही है, मैथ्स की क्लास लग रही है। जो बच्चे नए हैं वो इसका स्क्रीनशॉट ले लें ताकि उनको भी पता रहे कि डेली आपकी क्लास लगती है 6 बजे मैथ्स की, 7 बजे लगती है आपकी अल्टरनेट डेज पर, यानी कि मंडे वेडनेसडे फ्राइडे होती है साइंस की क्लास, और ट्यूसडे थर्सडे और सैटरडे होती है बच्चों इंग्लिश की क्लास। ठीक है, तो ये आपको टाइम टेबल याद रखना है और डेली अपनी क्लास अटेंड करनी है। ठीक है, तो चलिए चलते हैं आगे। और आगे क्या है हमारा होमवर्क। होमवर्क में मैंने आपको दिया था make as many as expression with numbers. जो भी है आपके पास नंबर्स क्या हैं, वेरिएबल्स यूज नहीं करने हैं, सिर्फ नंबर्स यूज करने हैं। कौन कौन से? 5, 7 एंड 8। और each number should not be use more than once, यानी कि एक से ज़्यादा बार यूज नहीं करना है। और कुछ भी साइन लगा सकते हो आप, एडिशन लगा सकते हो आप, सब्ट्रैक्शन या मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन नहीं लगा सकते क्योंकि वो यहाँ गिवन नहीं है। तो क्या क्या एक्सप्रेशन बनाए आपने? I am sure कि खूब सारे बनाए होंगे आपने, बनाए? एक आधा मैं लिख देती हूँ, फिर बाद में आप देखना कि आप लोगों ने क्या बनाए, क्या बना सकते हैं। देखो हम 8 + 7 - 5 बना सकते हैं, या फिर 7 + 8 - 5 बना सकते हो, या फिर 5 + 8 - 7 बना सकते हो। ये सारे एक्सप्रेशन ही तो हैं, बनाए हैं ना सबने बहुत सारे। चलिए वेरी गुड, आप तो हो ही बच्चा इतने अच्छे कि इतना काम बिल्कुल जल्दी और फास्ट करके रेडी रखते हो। तो जितने भी एक्सप्रेशन आपने बनाए हैं फटाफट से उनको देखो या बताओ मुझे कि कितने बनाए हैं, किसने बनाए हैं। ठीक है, आगे चलते हैं हम हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं कि क्या प्रैक्टिस आज हमें करनी है। ठीक है, इसमें कोई वेरिएबल यूज नहीं किया ना किसी ने भी, क्योंकि उसने मना किया है कि भाई एक्स वाई जेड कुछ यूज नहीं करना। ठीक है, अब देखो situation described in ordinary language, इसका मतलब है कि एक नॉर्मल सिचुएशन लिखी हुई है और वो क्या है देखो, Sarita has 10 more marble than Amina, यानी कि सरिता के पास अमीना से 10 मार्बल ज़्यादा है। देखो ये चीज़ तो आप कॉमनली यूज़ करते हो अपने गेम में भी, किसी के पास टॉफ़ी ज़्यादा होती है, किसी के पास कम, किसी के पास मार्बल ज़्यादा, किसी के पास कम। तो इसी एक्सप्रेशन को हमें लिखना है, इसी स्टेटमेंट को हमें एक्सप्रेस करना है एक्सप्रेशन की फॉर्म में। और उसने कह रखा है कि अमीना के जो मार्बल है उनको एक्स मान लो, तो भाई अमीना के मार्बल अगर हमने एक्स ले लिए तो सरिता के कितने हुए? देखो अमीना के मार्बल कितने गिवन है, अमीना के पास है एक्स मार्बल और सरिता के पास कितने हैं बच्चों? देखो सरिता के पास है, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ोगे तो 10 मोर देन अमीना। जहां पर मोर की बात आ जाए बच्चों वहां पर हम लगाते हैं एडिशन का साइन। क्या साइन लगाते हैं? एडिशन। तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पर? 10 प्लस एक्स। मल्टीप्लाई मत कर देना क्योंकि 10 टाइम्स नहीं कहा है उसने, उसने क्या कहा है? 10 मोर। 10 मोर है तो प्लस कर दिया, और अगर 10 माइनस होता तो 10, मतलब अगर कह देता कि उसने 10 दे दिए या कम है या लेस है तो हम कर देते माइनस। ठीक है, तो आप 10 प्लस एक्स लिख सकते हो इसको, या फिर x plus 10 भी लिख सकते हो, दोनों का मतलब सेम होता है। ठीक है, सब्ट्रैक्शन में सॉरी एडिशन में कोई फर्क नहीं पड़ता, ऑर्डर से 10 प्लस 1 एक्स लिखो या फिर x plus 10। ठीक है, तो ये आ गया हमारा एक्सप्रेशन एक नॉर्मल सेंटेंस का या जो भी सिचुएशन दी हुई थी उसका। ठीक है, और आपको मैं बताऊं ये जो क्वेश्चन है ना, जो ये एक्सप्रेशन आपको लिखने आ रहे हैं, ये आप लर्न तो 6th class में कर रहे हो, लेकिन ये एक्सप्रेशन आपको बाद में 7th class में भी बनाने हैं, 8th में भी, 9th में भी इवन, और 10th। जब तक आप मैथ्स पढ़ोगे सिचुएशन चेंज कर करके आपके सामने आती ही रहेंगी ये चीजें। और कभी कुछ कहा जाएगा कि उसने उसको इतने दे दिए, उससे इतने ले लिए, तो बताओ लिखो एक्सप्रेशन। तो बेटर है कि यहीं पर आपकी स्टार्टिंग है ना, तो फटाफट यहीं पे लर्न कर लो इन चीजों को। ठीक है, तो आ गए ना थोड़ा थोड़ा हमें। चलो नेक्स्ट पे चलते हैं। देखो Balu is 3 years younger than Raju. Younger का मतलब होता है छोटा, आपका कोई छोटा बहन भाई है तो अगर मान लो आप 10 या 12 इयर्स के हो तो वो आपसे छोटा है, तो उसकी एज निकालने के लिए आप क्या करोगे? माइनस करोगे ना। तो यहाँ पर उसने कहा कि राजू की एक्स को हम क्या ले लें, एक्स, तो उसके भाई की एज क्या हो गई, एज ऑफ राजू, राजू की एज हमने क्या कहा हुआ है, अगर वो नहीं भी गिवन है, नहीं भी देता तो हम अपनी तरफ से एक्स वाई जेड कुछ भी मान सकते हैं। हमने माना एक्स, एक्स उसने दिया भी था। अब है ब्रदर यंगर, यानी कि उसका जो ब्रदर है बालू, वो उससे 3 इयर्स यंगर है, छोटा है। छोटा है तो माइनस करेंगे ना। अब मान लो आप 12 इयर्स के हो और आपका भाई आपसे 3 इयर्स छोटा है, तो कितना हुआ, 12 माइनस 3 करके निकालेंगे ना, 9 आएगा। तो यहाँ पर हमें वो एज गिवन नहीं है, बट ये बता रखा है भाई 3 इयर्स यंगर है, तो हम क्या लिख देंगे, एज ऑफ बालू राजू की एज से 3 कम, यानी कि राजू की एज थी x, उससे 3 कम, x minus 3। ठीक है, तो ये एक्सप्रेशन बना हमारा x minus 3 years. अगर हमारे पास ये वैल्यू गिवन हो, मान लो राजू को कह दे कि वो 15 इयर्स का है, तो 15 में से 3 माइनस कर दो, उसका ब्रदर कितने इयर्स का हो गया, 12 इयर्स का। ठीक है, चले आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखो क्या है, Vikas, Vikas is twice as old as Raju. Twice, ठीक है, ट्वाइस और मोर देन 2 में क्या फर्क है। देखो राजू की एज को मान लेते हैं हम, क्या माने, एज ऑफ राजू, बताओ क्या मानना चाहते हो, कोई भी मान सकते हैं एक्सप्रेशन में। इसने जो लिख रखा है वो आपको थोड़ा इजी करने के लिए दे रखा है कि भाई एक्स मान लो, आप अपनी मर्जी से कुछ भी मान लो जो आपको अच्छा लगे, है ना। तो राजू की एज को हम क्या मान ले, बताओ, आपका फेवरेट अल्फाबेट कौन सा, वही मान लेते हैं। हाँ, राजू की एज को ए मान ले, ए मान लो, एक्स दे रखा है तो एक्स मान लो, जो आपको अच्छा लगे वो मान लो। ठीक है, एज ऑफ राजू क्या है, ए, या एक्स मानना है तो एक्स ले लो। Vikas is twice as old as Raju, यानी कि विकास जो है वो उससे ट्वाइस है। देखो जहां ट्वाइस वर्ड आ जाता है ना, ट्वाइस, ट्वाइस, वहां पर हम 2 से मल्टीप्लाई करते हैं। जहां पर ट्वाइस वर्ड आता है वहां पर हम किससे मल्टीप्लाई करते हैं, ट्वाइस में 2 से मल्टीप्लाई करते हैं। ठीक है, तो कितनी एज है विकास, क्या है इससे ट्वाइस है ना, तो क्या लिख देंगे हम, बताओ क्या लिख देंगे, एज ऑफ क्या दी हुई है, विकास, तो विकास लिख दो। एज ऑफ विकास ट्वाइस है, मतलब 2 मल्टीप्लाई ए, और मैंने कहा था कि मल्टीप्लाई लगाना जरूरी नहीं है, तो आप 2a लिख सकते हो। ठीक है, और अगर आप सोचो कि यहाँ क्वेश्चन में x given है, a मत लिखो मैम, तो हम a भी हटा देते हैं, x मान लेते हैं, आपको अच्छा लगना चाहिए, है ना। ये लो, ये लो, ठीक है। अगर कोई एक्सप्रेशन गिवन है और आपको अच्छा लग रहा है कि वो ही लिखना है तो वो लिख दो, नहीं तो आप अपनी तरफ से कुछ मान सकते हो। तो 2x, बस ये ध्यान रखना है कि जहां ट्वाइस आए 2 से मल्टीप्लाई, जहां थ्राइस आए, थ्राइस भी कई बार लिख देते हैं, तो थ्राइस का मतलब होता है 3, थ्राइस में किससे मल्टीप्लाई करना होता है बच्चों, 3 से मल्टीप्लाई करना होता है, ठीक है। तो याद रहेगा ना, ट्वाइस में 2 से, थ्राइस में 3 से मल्टीप्लाई करना है। आगे क्वेश्चन देखते हैं। Raju's father's age is 2 year more than 3 time Raju's age. कितनी अच्छी लाइन लिखी हुई है उसने। क्या लिखा हुआ है कि जो राजू के जो फादर की एज है ना, राजू's फादर मतलब राजू के फादर 2 ईयर मोर, यानी कि उससे 2 ज्यादा है, उससे 2 ज्यादा है। इसका लिख लें पहले, एज ऑफ राजू's फादर। देखो राजू के फादर की एज कितनी ज्यादा है, 2 ईयर, तो हमें पता है कि मोर में तो हम 2 लगा देते हैं, तो +2 लगा दिया। साथ ही साथ नीचे लिख देती हूँ थोड़ा, +2। उसके बाद वो क्या कह रहा है देखो, 2 year more than 3 times Raju, यहाँ पर 3 टाइम्स लिख दिया। अभी मैंने आपको थ्राइस बताया था, यहाँ पर 3 टाइम्स है, तो राजू है x, तो 3 टाइम्स क्या बना राजू का, राजू का 3 टाइम्स क्या बना, 3 टाइम्स का मतलब होता है बेटा 3 गुना। कुछ बच्चे पूछ रहे हैं 3 टाइम्स का मतलब है उसका 3 गुना करना है हमें, तो 3 गुना करने के लिए तो 3 से मल्टीप्लाई करेंगे, है ना, तो 3 से मल्टीप्लाई कर दो इसको, ठीक है, 3 से इसको मल्टीप्लाई कर दो, तो क्या लिख दो, 3x, ठीक है। ट्वाइस का मतलब होता है दुगना, मतलब उसका डबल, और थ्राइस का मतलब होता है 3 गुना, तो हमने 3x लिख के उसमें 2 ऐड कर दिया, बन गया हमारा एक्सप्रेशन, है ना। चलिए आगे चले, चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। ये सब एक्सप्रेशन बेटा बहुत काम के हैं और एग्जाम में आएंगे ही, तो जहां भी जो भी बुक मिले आपको इनकी बार बार प्रैक्टिस करते रहिए, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। हाँ, अब देखो और भी इसमें सिचुएशन है, क्या है, how old will Susan be 5 year from now, यानी कि वो आज से 5 साल पहले कितने ईयर्स की थी। From now, sorry from now का मतलब आज के बाद, वो मतलब आज से 5 साल बाद कितने ईयर्स की होगी, पहले नहीं, नाउ का मतलब होता है आज के बाद 5 साल बाद वो कितने ईयर्स की होगी। तो प्रेजेंट एज हम उसकी क्या मान ले, मतलब अब वो कितने साल की है हमें थोड़ी पता है, नहीं पता तो क्या मान ले, अगर हमें नहीं पता तो भाई हम क्या मान सकते हैं, एक्स। तो हमने एज ऑफ क्या है, सुसैन है, तो हम क्या मान लेंगे, सुसैन की प्रेजेंट एज मान लेंगे, एज मानने की बजाय। क्यों मानेंगे प्रेजेंट? क्योंकि दो बार पूछा उसने, कहा है कि अब वो कितने साल की है वो तो हमें पता नहीं, लेकिन 5 साल बाद कितने होगी, तो हम क्या मान लेते हैं कि let present age of Susan, ठीक है, क्या ले लेंगे, okay, present age of Susan, let का मतलब होता है मानना, कि हम मान लेते हैं let present age of Susan, present age of Susan, इसको थोड़ा यहां लिख देते हैं सुसैन, ठीक है, कितनी मान लेते हैं, वाई क्या रखा है तो वाई मान लो। अब कह रहा है कि फ्रॉम now, मतलब आज के 5 साल बाद वो कितने इयर्स की होगी, तो हम क्या लिखेंगे, आफ्टर 5 इयर्स, यानी कि 5 साल के बाद एज ऑफ सुसैन क्या हो जाएगी, बताइए जरा, 5 साल के बाद कितनी हो जाएगी। आप अपनी एज से थोड़ा आइडिया लगाओ कि 5 साल बाद कोई आपकी एज पूछे तो आप क्या करोगे। अभी अगर मान लो आप 10 इयर्स के हो या 12 इयर्स के हो तो उसमें 5 ऐड कर दोगे, है ना। 12 के हो तो 17 के हो जाओगे और 10 के हो तो आप कितने के हो जाओगे, 15 के, है ना। तो इसका मतलब सुशैन की प्रेजेंट एज थी y, 5 साल बाद उसने पूछा तो हमने 5 साल उसमें ऐड कर दी, अब जितनी भी उसकी एज होगी वो 5 ईयर बढ़ जाएगी, ठीक है। तो ये हो गया इसका एक्सप्रेशन। आगे चलें, चलिए आगे, how old was Susan 4 year ago. क्या कहता है वो, 5 साल बाद तो हमने बता दी कि 5y plus 5 हो गई, अब 4 साल पहले भाई कितने की थी, है ना। अपने एज से आइडिया लगाओ कि अगर आप 12 इयर्स के हो और कोई पूछे कि भाई 4 साल पहले कितने साल के थे, क्या क्या लिखोगे, क्या माइनस करोगे या ऐड करोगे, बताओ जल्दी। पहले मुझे ये बताओ कि ऐड करोगे या सब्ट्रैक्ट करोगे बच्चे। क्या करेंगे, पहले तो हम इसकी एज ही दोबारा लिख लेते हैं। Let present age of Susan, ये हो गई है y years. First part में हमने 5 ईयर के बाद की निकाली थी, बट इसमें कितना पूछा है, इसमें उसने कहा है कि 4 ईयर अगो। अगो का मतलब होता है पहले, अगो का क्या मतलब होता है पहले, यानी कि 4 साल पहले उसकी एज कितनी थी वो हमें बतानी है। तो आप क्या लिखोगे, आफ्टर बिफोर 4 इयर्स या 4 इयर्स अगो लिख लो।
4 इयर्स अगो कितनी एज हो जाएगी उसकी, y minus 4। कितनी हो जाएगी, y minus 4। ठीक है, जैसे आप लोगों में से आप कुछ अपनी एज कैलकुलेट कर सकते हैं। मैं बार बार कह रही हूँ कि मान लो आप भी 10 या 12 के हो तो -4 करके देख लो, 4 साल पहले का पता लग जाएगा। यहाँ पर क्योंकि एज गिवन नहीं है, हमने y मान ली तो y में से 4 माइनस कर दो, आ गया एक्सप्रेशन। तो बेसिकली तो हमें बच्चों ये ध्यान रखना है कि हमें ऐड करना है, सब्ट्रैक्ट करना है, मल्टीप्लाई करना है या डिवाइड करना है। ठीक है, चलें आगे। देखो आगे क्या कहता है। अब इस क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान से देखना है, ठीक है, क्योंकि हम जैसे जैसे प्रैक्टिस करते जा रहे हैं आगे बढ़ते जा रहे हैं, सीखते भी जा रहे हैं, लेकिन उसके बाद आप कोशिश करो कि गलतियां कम करो, क्योंकि अब सीखते जा रहे हो तो गलती के चांस कम रहने चाहिए भाई। देखो, price of wheat per kg is ₹5 less than price of rice per kg, यानी कि जो वो वीट के राइस हैं वो 5 रुपीज लेस है राइस के प्राइस से। और वो कह रहा है कि प्राइस जो राइस के है ना वो पी लेट कर लो, पी लेट कर लें तो फिर हमारा आंसर आ गया। क्या आ गया, लेट। लेट का मतलब होता है मानना। बार बार मैं बता दूं, लेट जो हम लिख रहे हैं ना उसका मतलब ये है कि हम मान रहे हैं ये चीज, ठीक है। तो let price of rice equal to P rupees, कितना मान लें, पी रुपीज मान लेते हैं इसको, ठीक है। प्राइस ऑफ वीट कितना हो जाएगा बच्चों, प्राइस ऑफ वीट कितना है, राइस से 5 कम है, तो 5 से कम है तो P minus 5 rupees बन गया। ये क्या बन गया, P minus 5 rupees. क्या बना, P minus 5 rupees, ठीक है। क्या बना, P minus 5 rupees. क्यों? क्योंकि जो वीट का प्राइस है वो राइस के प्राइस का क्या है, क्या है, क्या है भाई बताओ, लेस है ना, तो लेस है तो माइनस कर दिया। मोर आ जाता तो हम ऐड कर देते, मोर आ जाता तो हम ऐड कर देते, लेस गिवन था तो माइनस कर दिया, ठीक है। चले आगे, चलो भाई आगे दिखाओ क्वेश्चन हमारा क्या है। आगे है भाई क्विज आपके, तो फटाफट से रेडी हो जाइए, है ना। जो अभी तक पढ़ रहे थे वो जरा फटाफट से अपनी अगर नोटबुक पेंसिल पेन चाहते हो पास में तो ले लो और फटाफट से रेडी हो जाओ क्विज के लिए। तो चलो देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है हमारा। देखो क्वेश्चन क्या है, take Dhoni run as X. Dhoni को तो सभी जानते हैं, इसमें भी आ गया भाई। Take Dhoni's run as X, कि धोनी ने एक्स रन बनाए, and Kohli has 10 more than Dhoni, और कोहली ने धोनी से 10 ज्यादा बनाए हैं। Then the expression for run of Kohli, तो कोहली के रन कितने हुए, 10x या 10 माइनस एक्स या x minus 10 या x plus 10। तो क्या रहेगा आपका करेक्ट ऑप्शन? इतनी प्रैक्टिस अभी आपने की है बच्चों, तो बताइए करेक्ट क्या रहेगा।
मोर, मोर की बात हो रही है ना, तो मोर पे थोड़ा ध्यान दो। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। Vipul present age is x, then what was his age 3 years back। यानी कि अभी अगर उसकी एज x है तो 3 इयर्स पहले क्या थी उसकी age? What was his age 3 years back, यानी कि 3 साल पहले उसकी एज कितनी थी, ये आपको बताना है। तो देखो बैक के लिए क्या करोगे, ऐड करोगे या सब्ट्रैक्ट करोगे? X minus 3 लिखोगे, x plus 3 या 3 माइनस x या 3, क्या आपका ऑप्शन रहेगा? जल्दी से टिक करो बच्चों। चलिए कर दिया। In rectangle length 10 times height, if height is h then height is given by, बताना है आपको जो रेक्टेंगल की हाइट है ना, जो लेंथ है वो हाइट की 10 टाइम्स है और हाइट है h भाई, तो लेंथ बता दो क्या आएगी। 10 टाइम्स का ध्यान रखना है कि क्या करेंगे टाइम्स में, क्या लिखेंगे बच्चों टाइम्स। जल्दी से अपने ऑप्शन टिक करिए, फिर हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, price of one pencil is ₹5 less than price of one pen. If price of pen is P, what is the price of pencil? क्या आएगा पेंसिल का प्राइस अगर पेंसिल का प्राइस पेन के प्राइस से 5 रुपीज कम है तो? अपना ऑप्शन बताओ जल्दी से। इतना वेरी गुड, बहुत बच्चे बहुत फास्ट कर रहे हैं, यानी कि उनको बहुत अच्छा समझ आ रहा है भाई। चलिए अब देख लेते हैं इनके आंसर, जाके जिन्होंने करेक्ट किए उनको पता चले कि उनके करेक्ट हैं, और जिन्होंने रॉन्ग किए बाय चांस उनको भी करेक्ट आंसर पता चले। चलिए देखते हैं। देखो धोनी के रन थे x और कोहली जो है ना वो धोनी से 10 ज्यादा बना रहा था, तो धोनी के x हुए, कोहली ने बनाए उससे 10 ज्यादा, तो कोहली के कितने हो गए x plus 10। और x plus 10 हमारा कौन सा ऑप्शन है? ऑप्शन डी, यानी कि करेक्ट ऑप्शन इस क्वेश्चन का क्या हुआ? Option D. चलिए चलते हैं नेक्स्ट पर। विपुल की एज, जो प्रेजेंट एज है ना विपुल की, वो कितना गिवन है? x given है। कह रहा है कि what was, जहां was आ गया तो पहले ही बैक, मतलब पहले की एज बतानी है कि 3 साल पहले उसकी एज कितनी थी। तो अगर हम बैक की बात कर रहे हैं तो क्या आ जाएगा? -3।
क्या आ जाएगा यहाँ पे -3। तो x minus 3 is correct option, जो कि है हमारा ऑप्शन ए। तो ऑप्शन ए is correct. उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट है in rectangle length is 10 times than height, और हाइट को कहा है भाई h लिख लो, तो हाइट आ गई हमारी, हाइट क्या आ गई यहाँ पर h, तो लेंथ कितनी आ जाएगी, लेंथ है हाइट की 10 टाइम्स, और टाइम्स के लिए क्या करते हैं मल्टीप्लाई, तो 10h इसका क्या आ जाएगा आंसर, जो कि है ऑप्शन डी। आगे देखो, price of one pencil is 5 less than price of pen, और बच्चों पेन का प्राइस क्या है भाई, पेन का प्राइस कितना है, पेन का है P, और जो पेंसिल है वो इससे 5 कम है, तो P minus 5 आ गई। तो करेक्ट आंसर आपका क्या हुआ, P minus 5, जो कि है ऑप्शन सी। ठीक है, तो ये थे आपके सबके करेक्ट आंसर, और I hope कि मोस्टली बच्चों के तो करेक्ट ही होंगे, है ना बच्चों, है या नहीं है? और अगर नहीं भी है तो और प्रैक्टिस करो और सीखो। चलिए देखें आगे क्या है। चलो आगे देखो, आंसर the following क्या है। आंसर the following में देखते हैं कि आंसर करना क्या है। Take Sarita's present age to be y, यानी कि सरिता की जो एज है प्रेजेंट एज, उसको y ले लो। क्या ले लें उसको, y ले लें। तो हम क्या लिखेंगे, क्या गिवन है, take Sarita's present age y ना, तो सरिता's लेट लगा लेते हैं इस पे, let Sarita's present age. Present का मतलब होता है अभी की जो उसकी एज है, अभी की एज को कहा है भाई y मान लो, तो हमने मान लिया, कितना मान लिया, y years मान लिया। ठीक है, ये उसने कंडीशन हमें दे दी स्टार्टिंग में ही, तो हमने इसको a मान लिया। अब वो क्या कहते हैं, आगे आगे जैसे कंडीशन बढ़ती आएंगी वो थोड़ा थोड़ा चेंज करता जाएगा इन चीजों को, तो चेंज करता जाएगा तो हम भी अपनी कंडीशन बदलते जाएंगे भाई। देखो, what will be her age 5 year from now, यानी कि आज के 5 साल बाद उसकी एज कितनी होगी। अब y है तो 5 साल बाद क्या होगी, क्या होगी बताओ, आफ्टर 5 इयर्स, आफ्टर 5 इयर्स कितनी एज होगी बच्चों उसकी, आफ्टर 5 इयर्स कितनी होगी, आफ्टर 5 इयर्स फ्रॉम now, यानी कि आज के 5 साल बाद। बताओ मैं इसमें ऐड करूं या सब्ट्रैक्ट करूं, इतना बता दो मुझे, ऐड करें या सब्ट्रैक्ट करें। चलिए वेरी गुड, क्या बताएंगे, क्या लिखेंगे, what will be her age 5 year from now, y plus 5, यानी कि आज के 5 साल बाद कितनी एज होगी, तो हम क्या करेंगे उसमें ऐड।
सेकंड देख लेते हैं। सेकंड में क्या कहता है, what was her age 3 years back. ठीक है, यानी कि 3 साल पहले उसकी एज कितनी थी। तो अब अगर y है तो 3 इयर्स बैक यानी कि बिफोर 3 इयर्स कितनी थी, बिफोर 3 इयर्स। तो बिफोर 3 इयर्स तो भाई y अगर अब प्रेजेंट एज है तो 3 उसमें से माइनस कर दो, आ गई बिफोर 3 इयर्स। ठीक है, तो क्या किया हमने, बिफोर के लिए माइनस और आफ्टर के लिए हमने कर दिया इसको प्लस। आगे देखते हैं, देखो सरिता's ग्रैंड मदर, ग्रैंड मदर क्या होती है, दादी। ग्रैंड मदर क्या है, 6 टाइम्स हर एज, यानी कि वो सरिता की एज की 6 टाइम है। तो ग्रैंड मदर की एज क्या होगी बताओ जरा, ग्रैंड मदर की एज क्या होगी, 6 टाइम्स है भाई। जैसे मैंने बताया ना कि ट्वाइस का मतलब 2 होता है, थ्राइस का मतलब 3 होता है, तो 6 टाइम का मतलब बच्चों कि आपको 6 से मल्टीप्लाई करना है। करो फिर, ग्रैंड मदर की एज क्या होगी, what is grandmother's age, तो हम क्या लिखेंगे, grandmother's age. Grandmother's age हो जाएगी 6 टाइम सरिता। ठीक है, 6 टाइम्स, और ये क्या थी सरिता की एज, दोनों को क्या कर दिया हमने, मल्टीप्लाई कर दिया। ठीक है, टाइम्स का मतलब उससे उतने ही नंबर से उसको मल्टीप्लाई कर दो। आगे देखते हैं, grandmother is 2 years younger than grandfather. अब जो ग्रैंड मदर है ना वो ग्रैंड फादर से 2 इयर्स छोटी है, तो बताओ भाई ग्रैंड फादर्स एज। अब जो ये ग्रैंड मदर की एज I है ना, ग्रैंड मदर जो है वो फादर से 2 इयर्स छोटी है। ग्रैंड मदर क्या है, फादर से 2 इयर्स छोटी है, तो हमें किसकी एज बतानी है, what is, हाँ यहाँ पर ग्रैंड फादर था भाई, फादर, यहाँ पर फादर लिख लेते हैं थर्ड में। ग्रैंड फादर की जो एज है वो है 6y। अब वो कहता है कि जो मदर है, ग्रैंड मदर है ना, वो उससे 2 इयर्स छोटी है, तो ग्रैंड मदर की एज क्या लिख लेंगे भाई, ग्रैंड मदर्स एज। तो ग्रैंड मदर्स की एज हो गई ग्रैंड फादर से 2 इयर्स छोटी, तो 6y minus 2। Grandfather 6y के थे तो मदर कितनी हो गई, 2 इयर्स छोटी, तो 6y minus 2 आ गया। आगे क्या कहता है देखो, Sarita's father's age is 5 more than 3 times Sarita's age, यानी कि फादर की जो एज है ना, सरिता's फादर्स एज, सरिता के जो फादर हैं Father's age. अब इसको थोड़ा ध्यान से समझना है, कैसे, क्या दिया हुआ है, 5 more than 3 times Sarita's age. तो सरिता की एज है यहाँ पर y, तो y का करोगे पहले 3 टाइम्स, मतलब पहले y को करोगे 3 से मल्टीप्लाई, फिर उसका क्या कर दोगे 5 मोर, यानी कि 5 ज्यादा। तो ये क्या आ गई उसके फादर की एज, ये क्या आ गई उसके फादर की एज, की सरिता की एज की 3 टाइम्स और उसमें ऐड कर देने हैं 5, तो 3 times more than 3 times and 5 more than the age of Sarita, यानी कि सरिता की एज का 3 गुना और उसमें 5 और ऐड कर दो, वो है उसके फादर की एज। तो देखा आपने, बिल्कुल इजी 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 से चलते, थोड़ा सा हमारे पास ये तो नहीं कहेंगे डिफिकल्ट है, बट थोड़ा सा ट्रिकी हो गया है ना। तो इसी तरह हम जब प्रैक्टिस करते हैं ना तो नई नई नए नए क्वेश्चन हमारे सामने आते जाते हैं और हम सीखते रहते हैं उतना ही ज्यादा, है ना। तो चलो आगे देखें क्या है फिर। इतना आया बच्चों सबको समझ में, इक्वेशन ये बनाने आए सब एक्सप्रेशन कि कैसे बनाते हैं। हमें एक स्टेटमेंट गिवन थी, हमने क्या बनाए उससे एक्सप्रेशन बना दिए, यानी कि इसको रीड करके कोई भी बता सकता है कि भाई ये आफ्टर 5 ईयर है, प्लस कर दिया तो ये माइनस है तो बिफोर की बात हो रही है, ये मल्टीप्लाई है तो उतने टाइम्स की बात हो रही है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। आगे देखो क्या क्वेश्चन है हमारा। अब थोड़े थोड़े इसमें स्टेटमेंट के भी क्वेश्चन आने शुरू होंगे। देखो अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, देखो length of rectangular hall is 4 metre less than 3 times the breadth of the hall. यानी कि अगर हम एक मान लो एक ऐसे एक रेक्टेंगुलर हॉल ले लेते हैं, ये रेक्टेंगल की शेप पता है ना सभी को क्या होती है, दो साइड इसकी बड़ी होती है, दो छोटी होती है और ये अपोजिट साइड इक्वल होती है, यानी कि ये जितनी है उतनी ही ये रहेगी, ये जितनी है उतनी ही ये रहेगी, ठीक है। तो ये बड़ी वाली साइड को हम मान लेते हैं लेंथ और ये जो साइड है इसको हम मान लेते हैं बेटा क्या मान लेते हैं, ब्रेड्थ, ठीक है। उसने कहा है कि ब्रेड्थ को बी मान लो, तो हमने बी मान लिया, ये आ गया बी। अब वो कह रहा है कि लेंथ क्या है इसकी, length of hall, length of hall क्या कहा है, लेंथ ऑफ हॉल को क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ो, 4 मीटर्स लेस, लेस का मतलब पता चला 4 metres less than 3 times the breadth, यानी कि 4 लेस करने हैं ब्रेड्थ को 3 टाइम्स करके। लिख के बताओ जरा कैसे करेंगे, 3 टाइम्स ब्रेड्थ का मतलब क्या हुआ, ब्रेड्थ को 3 से मल्टीप्लाई और उसमें से 4 लेस, ठीक है। तो ये जो आई आपकी वो क्या थी इसकी, ये m for metre है, कोई वेरिएबल मत समझ लेना इसको, ये मीटर के लिए लगाया है। तो ये आ गई लेंथ, उसने कहा नहीं एल से लिखो, बट ये हो गई लेंथ और ये है ब्रेड्थ। और लेंथ को क्या कहा है कि वो 4 metre less than 3 times the breadth, यानी कि ब्रेड्थ को अगर हम 3 से मल्टीप्लाई कर दें, 3 टाइम्स कर दें और उसमें से 4 लेस कर दें तो वो आ जाएगी हमारी लेंथ ऑफ हॉल। क्या आ जाएगी वो, हॉल की लेंथ आ जाएगी। ठीक है, समझ में आया? चलो एक बार फिर से बता देते हैं। इस क्वेश्चन में क्या गिवन था, लेंथ ऑफ रेक्टेंगुलर हॉल हमसे पूछी हुई है और उसने ये कहा है कि ब्रेड्थ है इसकी b, तो अगर हम ब्रेड्थ को 3 से मल्टीप्लाई कर दें और 4 मीटर लेस कर दें तो हमारी आ जाएगी लेंथ। तो पहले हमने ब्रेड्थ को 3 से मल्टीप्लाई किया क्योंकि 3 टाइम्स गिवन था, और फिर हमने 4 मीटर लेस कर दिया, तो 4 मीटर लेस करके -4 आ गया। और अगर मोर की बात करता तो हम 4 उसमें ऐड कर देते। ठीक है, चलो फटाफट से आप भी ये इक्वेशन लिख लो। ठीक है, आप भी ये एक्सप्रेशन लिख लो। एक्सप्रेशन का मतलब है ये जो चीज हमने लिख दी है ना उस लाइन को पढ़कर, ये मतलब है इस एक्सप्रेशन का। ये मत सोचना कि क्या एक्सप्रेशन मैम बोल रही है, मतलब इसका और जो वो लाइन लिखी हुई है ना आपके बोर्ड पर, इसका मतलब सेम है। बस ये हमने वेरिएबल और कांस्टेंट की साथ लिख दी कि भाई वेरिएबल हमारा b था और कांस्टेंट हमारे 3 और 4 थे, उनको मिला के लिख दिया हमने सिर्फ। ठीक है, चलें आगे। आगे देखो, अ रेक्टेंगुलर बॉक्स है उसका और हाइट है h metre. Rectangle की शेप तो अभी आपको पता चली गई होगी कैसा होता है रेक्टेंगल। रेक्टेंगल हो गया ऐसा हमारा, ठीक है। रेक्टेंगुलर शेप में क्या होता है, दो साइड मतलब चार साइड होती है उसकी और ऑपोजिट साइड्स इक्वल होती हैं। ऑपोजिट का मतलब है ये और ये आमने सामने वाली, इसके सामने है ये, तो ये इसके बराबर है, ये इसके बराबर है। ठीक है, अब वो कह रहा है कि हाइट है इसकी h, तो हाइट तो ये चीज रहेगी ना, तो इसको हम क्या मान लें, हाइट, तो ये आ गई इसकी हाइट। अब वो क्या कहता है, लेंथ is 5 times, देखो टाइम्स में क्या लगाते हैं, टाइम्स में क्या लगाएंगे, मोर और लेस नहीं है अब की बार, क्या दिया हुआ है, times. Its length is 5 times the height and breadth is 10 centimetre less than the length. तो express the length and breadth of box in terms of height, यानी कि दोनों को, उसकी लेंथ को और ब्रेड्थ को हमें किस में लिखना है, हाइट की फॉर्म में लिखना है। ठीक है, तो इसको थोड़ा बॉक्स बना लेते हैं, उसने अगर बॉक्स कह दिया है तो हमें ये बन गया हमारा बॉक्स। ठीक है, बॉक्स में क्योंकि 3 डायमेंशन होता है ये, तो तीनों चीजें आ जाती हैं इसमें हमारी, लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट। ठीक है, तो ये बना हमारा बॉक्स, इसमें लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट आ जाएंगी। तो उसने क्या कहा है, पहले हम लिख लेते हैं लेंथ बेटा। ठीक है, लेंथ मतलब उसकी लंबाई। तो लेंथ को क्या लिखा हुआ है, 5 टाइम्स the height. तो टाइम्स का क्या मतलब रहेगा कि हम 5 से उसको मल्टीप्लाई कर देंगे, किसको, हाइट को। तो 5 टाइम्स हाइट, तो ये तो आ गई हमारी लेंथ। उसके बाद क्या कह रहा है, ब्रेड्थ। ब्रेड्थ क्या है, and breadth is 10 less than length. ध्यान रखना है, ब्रेड्थ क्या है, ब्रेड्थ का मतलब होता है उसकी चौड़ाई, लेंथ का मतलब होता है बच्चे लंबाई, ब्रेड्थ का मतलब होता है उसकी चौड़ाई, और हाइट का मतलब होता है उसकी ऊंचाई। ठीक है, तो ब्रेड्थ क्या कह रहा है कि ब्रेड्थ है, ध्यान से पढ़ो, देखो 10 सेंटीमीटर लेस देन लेंथ, तो लेंथ है 5h और उससे कितना लेस कर दें हम, 10, उससे हमने 10 लेस कर दिया। 10 लेस का है ना, तो लेस का मतलब माइनस 10 गिवन है क्योंकि लेस बोला है, और लेंथ में से क्या हुआ है, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ो एक बार, क्या लिखा हुआ है, breadth is 10 less than length. Length की बात कर रहा है, तो लेंथ आ गई 5h, 5h में से 10 माइनस करो तो क्या आ गई आपकी ब्रेड्थ आ गई। ठीक है, चलिए आगे चले। आगे देखो एक क्वेश्चन क्या है ये, देखो Meena, Beena and Leena are climbing the steps to hill top and Meena is at a steps S. ये जो स्टेप का आगे लिखा हुआ ना एस, मीना के जो वो स्टेप है ना, जो सीढ़ियां वो चढ़ रहे हैं, मीना जो है वो एस स्टेप्स पर है। मीना कहाँ है, मीना कहाँ है, लिख लेते हैं जरा। मीना जो है वो है एस स्टेप्स पर। ठीक है, Beena is 8 steps ahead. Ahead का मतलब होता है आगे, अहेड का मतलब क्या होता है, आगे। And Leena is 5 steps behind. Behind का मतलब होता है पीछे, तो लीना है उससे 5 स्टेप्स पीछे और बीना है उससे 8 स्टेप्स आगे। तो where are Beena and Meena? The total number of steps to the hill top is 10 less than 4 times what Meena has reached. तो express the total number of steps using S. ये आपको पूरा क्वेश्चन बनाना है। तो क्या इसमें गिवन है, आगे दिखा नहीं, होमवर्क है, क्या करना है इसमें आपको? हाँ अच्छा ठीक है, चलिए वही दिखा दो क्वेश्चन जो पहले था। Meena, Beena and Leena are climbing the steps to the hill, और बीना कहाँ पर है? एस पर है। अब बीना, सॉरी मीना है एस पर, तो बीना का बताओ मुझे क्या बताना है आप बीना का। बीना है 8 स्टेप्स अहेड, तो एस से 8 कदम आगे हो गई, ठीक है, 8 से एस से 8 कदम आगे हो गई बीना। उसके बाद देखो क्या है, लीना 4 स्टेप्स बिहाइंड। लीना जो है, लीना है 7 स्टेप्स बिहाइंड, ठीक है, लीना कहाँ है? 7 स्टेप्स बिहाइंड, यानी कि S minus 7, ठीक है। अगर हम यहाँ बीच में मान लो S मान लें तो 8 कदम आगे है इससे बीना और 7 कदम इससे पीछे है लीना। समझ आया इतना? Where are Beena and Meena, तो बीना तो कहाँ हुई? S plus 8 पर, और मीना तो S पर ही है, तो S पर क्या हुई मीना, बीना हुई S plus 8 पर। Total number of steps to the hill top is 10 less than 4 times the steps of Meena, यानी कि जो टोटल नंबर ऑफ स्टेप्स है वो क्या है? टोटल नंबर ऑफ स्टेप्स देखो, इस लाइन को ध्यान से देखो, टोटल नंबर ऑफ स्टेप्स यानी कि टोटल नंबर ऑफ जो स्टेप्स हैं, जो सीढ़ियां हैं, वो हैं 10 less than 4 times what Meena has reached. अब देखो मीना कहाँ पर है? एस पर। मीना कहाँ पर है? एस पर। और कितना टाइम्स है उसका? 4 टाइम्स, तो 4S, ठीक है। टोटल नंबर ऑफ स्टेप्स क्या है to the hill top is 10 less than 4 times what Meena has reached. तो मीना जो हमारी है वो कहाँ है? एस पर, तो उसका कर दिया हमने 4 टाइम्स और उसमें से माइनस कर दिया 10, ठीक है। क्या किया? 4 टाइम्स लिखा हुआ है और 10 लेस लिखा हुआ है, तो क्या आ गए टोटल नंबर ऑफ स्टेप्स? क्या आए आपके टोटल नंबर ऑफ स्टेप्स आए 4s minus 10, ठीक है। तो ये इसका एक्सप्रेशन था। अब आगे देख लेते हैं क्या है आपका भाई क्वेश्चन। हर एक क्वेश्चन को बेटा ध्यान से पढ़ना है, थोड़ा बहुत घुमा फिरा के उसमें गिवन है। ये जो क्वेश्चन है ये है आपका होमवर्क का क्वेश्चन, तो change the following statement using expression into statement in ordinary language, यानी कि जो नोटबुक का कॉस्ट है वो है P और a book cost is 3P। तो आपको बताना है इसमें change the following expression statement using expression into statement in ordinary language, यानी कि ये उसने बता दिया कि बुक का जो कॉस्ट है वो 3P है, आपको स्टेटमेंट बनानी है इसकी। जैसे अभी तक आप पढ़ते आए थे ना कि 3 टाइम्स, ट्वाइस, मोर या लेस, उस तरह से आपको इसकी एक स्टेटमेंट बनानी है अपनी मर्जी से, जैसी आपको अच्छी लगे। दूसरा क्या है, देखो Tony puts Q marble on the table, he has 8 Q marble in the box. इसका भी आपको क्या बतानी है स्टेटमेंट, 8 Q का क्या मतलब हुआ, इस लाइन को आप कैसे लिखोगे 8 Q को। जैसे हमने अभी किया था ना, 2 टाइम्स है उसका, 3 टाइम्स है, 4 टाइम्स है, या डबल हो गया, हाफ हो गया, तो उस तरह से आपको इसकी स्टेटमेंट बनानी है, लैंग्वेज बनानी है। थर्ड है आपका our class has n students, यानी कि क्लास में कितने हैं, n students हैं, और स्कूल हैज 20 n students. तो इससे आपको एक स्टेटमेंट बनानी है कि ये 20 n को यूज करके आप क्या बना सकते हो, कि कितना टाइम्स किसका क्या है। तो अपनी इमेजिनेशन को थोड़ा सा बढ़ाओ और सोचो कि इससे आप क्या अपना क्वेश्चन बना सकते हैं, है ना। सबसे अच्छी बात तो ये है ना कि आप लोगों को मौका दिया जा रहा है कि ये आपके सामने भाई एक एक्सप्रेशन है, इसकी स्टेटमेंट बना दो। जनरली तो क्या दिया जाता है, स्टेटमेंट दी जाती है आपको, कहते हैं सॉल्व कर दो, यही कहते हैं ना, सॉल्व करो सॉल्व करो सॉल्व करो। तो यहाँ पर आपको एक्सप्रेशन दे दिया है और कहा है कि स्टेटमेंट बना दो भाई, जितनी अच्छी आप बना सकते हो इनको यूज करके, तो उससे बेटर क्या हो सकता है, ठीक है। तो ये होमवर्क आप करिए, फिर नेक्स्ट क्लास में हम मैच करेंगे इस होमवर्क को, और अपनी अलजेब्रा की प्रैक्टिस करते रहिए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय।